साथ होम मेड ब्यूटी फेस मास्क हर महिला एक नैचुरल गलोईंग और ब्यूटीफुल स्किन पाना चाहती है मेकब बले ही कुछ वक्त के लिए आपके चेहरे के दाग दबोग कमियों को छिपा दे लेकिन कलीर स्किन की बात ही कुछ और होती है यही कारण है कि महिलाएं अपनी स्किन का निखार बरकरार रखने के लिए एक स्किन केर रूटीन फॉलो करती हैं जिसमें वह कई तरह के प्रोडेक्ट्स का इस्तिमाल करती हैं हलाकि सुन्दर्था का खजाना परकर्ती में ही चिपा है परकर्ती ने हमें ऐसी कई हर्प्स दी हैं जो सेहत के साथ साथ स्किन के लिए भी गुनकारी है अगर इन हर्प्स को स्किन पर अपलाई किया जाए तो ना केवल आपकी स्किन नैचुरल तरीके से दमकने लगती है बल्कि स्किन पर मौजूद कील मुआ से डार्क सरकल्स वदाग दब्बे भी दूर हो जाते हैं इसके लिए आपको महेंगे महेंगे पारलर में जाकर महेंगे ट्रीटमेंट करवाने की जरूरत नहीं है आप गर पर ही रसोई में पाए जाने वाले इंग्रेडियेंट्स की मदद से ही काफी अशरदार ब्यूटी मास्क बना सकती हैं यह नए केवल सस्ते होते हैं बल्कि हानिकार केमिकल्स से भी मुक्त होते हैं तो चलिए आज हम आपको ऐसे ही कुछ होममेड हर्बल फेस मास्क के बारे में बता रहे हैं जो आपकी स्किन के लिए बेहद लाबदायक साबित हो सकते हैं गर्मियों में चेहरे को ठंटक देने के लिए आप खीरा और एलोवेरा का मास्क तयार कर सकते हैं इसके लिए खीरा के छिलके उतार लें अब इसे काट लें और इसका पेश्ट तयार कर लें इसमें एलोवेरा जैल में लाएं इस मिश्रन को चेहरे पर लगाएं करीब 10 से 15 मिंट बाद पानी से दो लें नमबर दो दही और सहद का मास्क यह मास्क चेहरे को हाइडरेट रखने में कापी मददगार है इसके लिए दो बड़े चम्मच दही लें इसमें एक बड़ा चम्मच सहद मिलाएं इस मिश्रन को अपने चेहरे पर लगाएं लगबग 15 मिंट बाद ठंडे पानी से दो लें नमबर तीन पोदीना और खीरे का मास्क इसके लिए आदा खीरा और एक मुठी ताजे पोदीने के पत्तों को बलेंड करें इस मिश्रन को अपने चेहरे पर लगाएं लगबग 10 से 15 मिंट बाद पानी से दो लें यह मास्क तउचा को ठंडक और ताजगी देने के लिए कार 4-5 स्ट्रॉबेरी लें इसे मैश कर लें अब इसमें एक बड़ा चम्मत सहद को मिलाएं इस मिश्रन को अपने चेहरे पर लगाएं लगबग 15 मिंट बाद पानी से दो लें 5-5 स्ट्रॉबेरी लिए सहद और संत्री का पैक एक अंडे के सपेद हिश्य के साथ एक एक चम्मत सहद और संत्रे का रश मिक्स करें अच्छे से मिक्स होने के बाद इस पैक को चेहरे पर लगएं 20 मिंट तक इसे चेहरे पर लगा रहने दे और फिर दो लें यह हर स्किन टाइप को सूट करता है और आपको एक समूद और सौफ्ट स्किन देता है नमबर छे नैचुरल समर्गलो के लिए मिक्स फुरूट मास्क केला, सेब, पपिता और संत्रे को एक साथ मैश करके मिक्स करें जब तक कि एक अच्छा सा पेस्ट तयार ना हो जाए अब इसे अपने चेरे पर लगाएं और 20-30 मिन्ट के लिए लगा रहने दें उसके बाद चेरे को पानी से दोलें और फुरूट्स, एसिड्स का कमाल देखें नमबर साथ, गिलिसरीन और सहद एक चम्मत सहद में दो से तीन बूंदे गिलिसरीन की डालें और एक चुटकी हल्दी मिलाएं इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे अपने चेरे पर लगाएं और 15 मिन्ट के लिए सूखने दें जब ये सूख जाये तो इसे हलके गरम पानी से दोलें इस फेस पैक का अपते में दो बार इस्तेवाल करने से आपकी स्किन नैचुरल गलो करने लगेगी आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं ऐसी स्वास्तवर्दक जानकारी की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेर करना ना भूलें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद सवास्त रहो और मस्त रहो